Hello friends, welcome to my channel. मैं ShabanaShaikh. आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ बटर चिकन। वैसे तो बटर चिकन बहुत ही तरीके से बनाई जाती है फ्रेंड्स, लेकिन आज मैं इसे अपने स्टाइल में बना के दिखाऊँगी। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखें और आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही Delicious बन के रेडी होती है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये रेसिपी हमें दो स्टेप में बनाना है। तो पहले स्टेप में पहले हमें चिकन को फ्राई करना है। तो मैंने यहाँ ले लिया है कढ़ाई। कढ़ाई में हमें तेल ऐड करना है। पहले हम चिकन को फ्राई करेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है, हम इसमें ऐड कर लेंगे चिकन। चिकन यहाँ मैंने लिया है हाफ़ के जी, मैंने इसे अच्छे से वॉश करके रख लिया है। चिकन को हमें हाई फ्लेम पे पाँच मिनट तक अच्छे से फ्राई करना है। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे कुछ पाउडर मसाले। तो मैंने लिया है यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर, ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे हल्दी पाउडर। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे धनिया पाउडर और साथ में ही हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने नमक इसमें हाफ़ टी स्पून ऐड किया है, बाकी हम ग्रेवी में ऐड करेंगे। और सब मसाले डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे टमाटो केचप। टमाटो केचप डालने के बाद इसे हम हाई फ्लेम पे पाँच मिनट तक अच्छे से और फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने इसे पाँच मिनट तक फ्राई कर लिया है। अब चिकन हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है तो हम फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और चिकन को साइड पे कर लेंगे। अब मैंने यहाँ लिया है एक दूसरा कढ़ाई। हमें इसमें अपनी ग्रेवी तैयार करनी है तो हम इसमें ऐड कर लेते हैं पहले तेल। तेल हमारा गर्म हो चुका है, अब हम इसमें प्याज ऐड कर लेंगे। प्याज मैंने दो यहाँ प्याज लिया है जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। हमें इसे लाइट पिंक होने तक फ्राई करना है। हमें इसे ब्राउन नहीं करना है, इसे लाइट पिंक होने तक ही पकाना है। फ्रेंड्स, हमारा प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे हम दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे, जिससे अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए। तो दो मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे नमक। नमक मैंने थोड़ा चिकन में ऐड किया था और थोड़ा नमक हम इसमें ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे दही। दही मैंने अच्छे से फेंट लिया है यहाँ पे और इसे अच्छे से मिला लेंगे हम।
अब हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर मैंने चिकन में भी ऐड किया था तो हम यहाँ थोड़ा ही डालेंगे इसमें। हमें इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें ढक के तीन से चार मिनट तक पका लेना है। फ्रेंड, तीन से चार मिनट हो चुके हैं, मसालों को चेक कर लेंगे। तो मसाले हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इसमें कलर भी आ चुका है और तेल भी हमारा सेपरेट हो चुका है। तो इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर लेंगे अपना फ्राई किया हुआ चिकन। हम इसमें चिकन डाल के अच्छे से मिला लेंगे और कढ़ाई में जो भी मसाले वगैरह लगे हुए हैं, हम इसमें पानी डाल के सब इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने सारे मसाले और चिकन सब इसमें ऐड कर लिए हैं। फ्रेंड्स, अब इसे हम ढक के लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे 10 मिनट तक हम पका लेंगे। फ्रेंड, 10 मिनट हो चुके हैं, हम चिकन को चेक कर लेते हैं। मैंने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे 10 से 12 मिनट तक पका लिया है। फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि चिकन हमारा अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर लेंगे क्रीम। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने अमूल का फ्रेश क्रीम लिया है। अगर आपके पास ये नहीं हो तो आप घर पे जो दूध में मलाई निकलती है, आप वो भी इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने क्रीम डाल के इसे अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसे ढक के दो मिनट तक और पका लेंगे इसे हम। दो मिनट हो चुका है फ्रेंड्स, अब हम चेक कर लेते हैं चिकन को। तो आप देख सकते हैं बटर चिकन हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें लास्ट में ऐड कर लेंगे बटर और बटर डाल के हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और यहाँ पे हम अपना फ्लेम ऑफ कर देंगे। इसे हम ढक के दो मिनट के लिए छोड़ देंगे जिससे हमारा बटर एकदम मेल्ट हो जाए। फ्रेंड्स, हम दो मिनट बाद चेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं बटर बिल्कुल मेल्ट हो चुका है और बटर चिकन हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब ज़रूर से करें। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।